कोई कितना भी बोले आप सदयाव खुद को शांत रखें क्योंकि धूप चाहे कितनी भी तेज हो लेकिन समुद्र को सुखा नहीं सकती तो नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे बच्चों आप सब का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन स्वागर बेटा आज का जो दूर चल रहा है न किसी को नोकरी की टेंशन है किसी को अपनी शादी की टेंशन है किसी को बिमारियों ने घेर रखा है आखिर ऐसा क्यों हो रहा है क्या हमने सूचा है अगर हम अपना कर्म करते रहते हैं तब जो है हमें कोई परिशानी नहीं होती है लेकिन कर्म करने के बाद भी कई बार ऐस परिस्थितियां आ जाती हैं कि हमें उनका फल अच्छा नहीं मिलता है क्योंकि हम बहुत बार कोशिश करते हैं नोकरी के लिए बच्चे घूंगते रहते हैं इतना पढ़ने लिखने के बाद भी उनको नोकरी नहीं मिलती है तो आप देखो फिर टेंशन तो होगी ही होगी ट कि राश हो जाता है कि मैं इतनी मेनत करता हूं फिर भी मुझे इसका फल नहीं मिलता है बहुत सारे बिजनसमेन हैं बिजनस शुरू तो कर लेते हैं लेकिन उनको सफलता नहीं मिलती है तो ऐसी परिस्थितियों के अंदर क्या है कि व्यक्ति को कुछ सोचना चाहिए कि आख आपको सोचना चाहिए कि हमें मानव शरीर मिला है जब मानव शरीर मिला है तो हमें कुछ दान पुन भी करना चाहिए यानि कि ग्रह जो है वो हमारी राश्यों पर अपना प्रभाब डालते रहते हैं और समय समय पर इनकी शांती का उपाई हमें करना चाहिए तब हमारे जीव मंगल बुद्ध ब्रस्पति शुकर शनी राहु और केतु इन में से भी जो शनी राहु केतु हैं ये थोड़े जादा भयंकर हैं यारी कि इनकी दशा लगने पर व्यक्ति को परिशानिया जादा होती हैं मंगल और बुद्ध इनको भी क्रूर ग्रह माना गया है क्योंकि मंगल वार है वो बहुत सारे लोगों के जीवन में अमंगल भी कर देता है तो हमें इसका भी उपाई करना चाहिए वैसे तो कि राशी के अनुसार उपाई होते हैं लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि एक ऐसा जो आप मंगल वुद्ध और शनिवार को अगर कर लेते हैं तो आपके जीवन से दीरे दीरे परिशानिया दूर हो जाएंगी मानलो आपको कोई शत्रू भी परिशान कर रहा है तो उसकी शत्रूता भी खतम हो जाएगी वो आपसे पराजित हो जाएगा आपको क्या करना है इन तीन वारों को मंगल गुद्ध और शनीवार को कि तेल के अंदर गुड के पुवे बनाने हैं बनाकर आप कुद्धे को भी खिला सकते हो गुद्धे को भी खिला सकते हो तो इन दोनों को खिलाने से कहा है आपके जो ये प्रूर ग्रहे हैं वो आपकी राशी पर शान्त हो जाएंगे और वो अच्छा मंगल प्रभाव डालेंगे यानि कि जो उनका प्रभाव होगा वो शुब हो जाएगा अब तक तो अमंगल या मंगल हो रहा था तो मानलो आपको कोई परिशानी किसी समय नहीं भी है फिर भी आपको महीने या दो महीने में ये एक उपाय कर देना चाहिए क्योंकि हम इतना कमाते हैं किस लिए कमाते हैं क्या कुछ दानपुन नहीं कर सकते हैं दानपुन के साथ साथ इन ग्रहओं की शान्ती के लिए भी हमें कny equilibrium आम बोल चल की बाशा में इनको करडे वार बुला गया और करदे आई इंए नक्षटर बुला है और ये तीनों जब अपना प्रभाव डालते हैं यानकि राहुकेतू, शनी और मंगल तब व्यक्ति बहुत ज़्यादा संकटों से गिर जाता है तो आपको ये उपाय करना है आप ये मत सोचना कि मैं आपको उपाय बता रही हूं मैंने भी जो है ये कई बार उपाय किये है आज भी शनीवार है तो ये देखो मैंने पूए बनाए है और ये मैं आपको थाली में डाल कर जो है दिखा रही हूं ये बना लिये हैं अब मैं क्या करूँगी इनको थैली में डालूँगी और थैली में डाल कर फिर इनको हमारे य आगे जो है, ये सारे पुए डाल दिये हैं, तो एक गोदा है, अब देखो ये दूसरा भी आ गया है, तो इनको जो है मैंने खिला दिया है, तो ये सब परमात्मा की बनाई हुई स्रिष्टी है, लेकिन अलग-अलग इनका महतो है, तो शनीवार, मंगलवार और बुद्धव आप ये पुए बनाकर गोदे को खिलाएं, कुटे को खिलाएं, गाई को भी खिला सकते हैं, गाई का महतोतो के ब्रसपतिवार को ज़्यादा माना गया है, इसलिए इन कुर ग्रहों की शान्ती के लिए आपको ये मिठे, आप ये गोल जो मैंने बनाई है, ऐसे भी बना सकत हो और खिलाने सिर्फ किसको हैं, कुटों को और गोदों को, आप कुछी दिनों में देखना कि इनका प्रभाव ऐसा आपके जीवन पर पड़ेगा, कि जो परिशानियां, संकट, मुसीबते आपके जीवन में थी, वो धीरे-धीरे दूर हो जाएंगे, तो ठीक है बच्चो आप ये उपाई करो और टेंशनों से मुक्त हो जाओ, तो कैसा लगा ये मेरा उपाई, अगर आपको ये उपाई करने से थोड़ी सी भी शांती मिलती है, तो प्लीज आप मुझे कमेंट बोक्स में जो है, जरूर बताना अगर आपका कोई कारे सिद्ध हो जाता है, लेकिन आप ये कार्या करना पूर्ण श्रद्धा और विश्वास से, क्योंकि आपकी श्रद्धा और विश्वास जो है, वही आपको मुसीबतों से छुटकारा दिलाएगी इस उपाई को करने से, तो फटा फट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक और शेर करे, कमेंट करे, ब करे, किया दो है, लाइक और रजय कुटकारा दिलाएगी आपम делает करे, ब्रद्धार करे, क्योंकि जिcket करेंजिआए आपको मुसी से, कि अर तिलाएगी आपको मुसी से, कông converted से, कि मैंट करना चालो है, पlor wahr, झालो है, वही आपको एक साद करे, को दो, किको हैंगी दएगा प